हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। अपन पढ़ रहे थे संजीव डेस्क वर्क और इसमें हमने सात नंबर मॉडल पेपर स्टार्ट कर रखा था और इसमें ए और बी सेक्शन हमने कंप्लीट कर लिया। आज हमारा सी सेक्शन रहेगा, तो ये आज हमारी प्रीमियरिंग क्लास है। मैं आज घर पे जा रहा हूँ ये वीडियो बना के, तो आप पूरी क्लास में बने रहें। अच्छे क्वेश्चन है इसमें और आपको आगामी वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं हमारे परिवार की तरफ से और चैनल की तरफ से, innovationstudy की तरफ से सभी को। आपके लिए नया साल खुशियां लेके आए, सबसे आ, सबसे ज़्यादा खुशियां लेके आए और आप इसमें अच्छे मार्क्स प्राप्त करें। यानी स्टूडेंट के लिए क्या होता है, अच्छे मार्क्स प्राप्त करना और स्टडी अच्छी करना, यही उसके लिए होता है और कोई बिजनेस नहीं है उसके लिए। ओनली फॉर बिजनेस उसका है स्टडी करना। तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा। आज हमारे सत्रह नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट, क्लास स्टार्ट रहेगी, तो पूरी क्लास में आप बने रहें, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आप कमेंट करेंगे मैं लाइव देखता रहूँगा, मेरे पास भी ये वीडियो चलेगा, चला के रखूँगा मैं, आपके कमेंट देखता रहूँगा। जो भी प्रॉब्लम होगी वो नेक्स्ट क्लास में आपको सोल्व करा दी जाएगी। आप आंसर भी बताते जाएं ताकि मुझे भी पता चले भी कौन कौन से बच्चे पढ़ रहे हैं। तो यहाँ से अपन स्टार्ट कर रहे हैं। देखिएगा सत्रह नंबर क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इसमें दिया गया है हमें कि तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाजित होगी। तीन अंकों वाले कितनी संख्याएं सात से विभाजित होगी। तो सबसे पहले अपन क्या बना लेते हैं, यहाँ से एपी बनाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। एपी क्या बनेगी, सात अंकों से विभाजित होने वाली तीन अंकों की संख्या। सबसे छोटी संख्या कौन सी हो जाएगी, जैसे सौ सबसे छोटी संख्या है जो तीन अंकों की है, इसके बाद में एक सौ एक है, इसके बाद में एक सौ दो है। एक सौ दो में सात का भाग जा रहा है, फिर इसके बाद में सात इसमें जोड़ ले, जोड़ेंगे तो एक सौ नौ हो जाएगा क्या। एक सौ दो में सात का भाग दे के देखेंगे, जैसे सात एकम सात बचेगा तीन, बत्तीस, एक सौ दो में नहीं जाएगा, सॉरी एक सौ एक में नहीं जाएगा, एक सौ दो में नहीं जाएगा, एक सौ पाँच में दे के देखते हैं, एक सौ पाँच में चला जाएगा। तो आपको क्या लेना है, यहाँ से एक सौ पाँच लेना है। इस प्रकार से भाग दे के देखना है। एक सौ पाँच ले लिया, फिर इसमें सात जोड़ दिया तो एक सौ बारह हो गया, फिर इसमें सात जोड़ दिया तो एक सौ उन्नीस हो गया, इसके बाद में डैश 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 और अंतिम क्या होगी, एक हज़ार हो, नौ सौ निन्यानवे होगी तीन अंकों की, एक हज़ार तो चार अंकों को ही हो जाएगी। नौ सौ निन्यानवे में सात का भाग नहीं जा रहा, फिर नौ सौ अठानवे देखेंगे, नौ सौ सतानवे देखेंगे, नौ सौ छियानवे देखेंगे, नौ सौ पचानवे देखेंगे। इस प्रकार से हमारे पास में अंतिम संख्या आ जाती है आपके पास में नौ सौ चौरानवे। कितनी आ जाती है, नौ सौ चौरानवे आ जाती है। तो हमें सबसे पहले तो ये देखना है कि कितनी संख्या है। इसने यही पूछा है कि कितनी संख्या है, n का मान ज्ञात करना है। एक सौ पाँच से लेकर नौ सौ चौरानवे तक और एक सौ बारह, एक सौ उन्नीस, इस प्रकार से कितनी संख्या है। तो सबसे पहले मानेंगे यहाँ पे, यहाँ ए वन का मान कितना है, एक सौ पाँच है, ए टू का मान कितना है, एक सौ बारह है, तो कॉमन डिफरेंस डी का मान क्या हो जाएगा, ए टू माइनस में ए वन हो जाएगा, ए टू माइनस में ए वन हो जाएगा। ए टू का मान है एक सौ बारह माइनस में एक सौ पाँच, तो डी का मान आपके पास में आ जाएगा सात, डी का मान सात आ जाएगा। और यहाँ से ए एन वाला फॉर्मूला लगाएंगे, एन का मान हमें लेके आना है। A N is equal to क्या है, होता है ए प्लस में एन माइनस में वन इंटू डी, जबकि डी का मान पता है, ए का मान पता है, एन का मान पता नहीं, लेकिन ए एन का मान भी आपको पता है ना। ए एन का मान नौ सौ चौरानवे है, अंतिम पद नौ सौ चौरानवे है, तो यहाँ पे वैल्यू रखेंगे नौ सौ चौरानवे is equal to ए का मान कितना है एक सौ पाँच प्लस में एन का मान हमें लेके आना है, तो एन माइनस में वन इंटू डी का मान कितना है, कॉमन डिफरेंस डी है सारवा अंतर, तो डी हमने यहाँ पे रख दिया है। एक सौ पाँच इधर जाके माइनस का बन जाएगा, तो नौ सौ चौरानवे माइनस में एक सौ पाँच is equal to ये बन जाएगा आपके पास में एन माइनस में सात, एन माइनस में एक रखेंगे, एक बार मल्टीप्लाई नहीं करना है, सात को अपन भाग में लेके जाएंगे, तो ये वैल्यू कितना बन जाएगा आपके पास में नौ सौ चौरानवे में से एक सौ पाँच घटाएंगे, तो इधर आप घटा के देख सकते हैं इस प्रकार से। आ, जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलत भी नहीं करना है। चौदह में से पाँच निकालेंगे तो नौ बचेगा, इधर बच गया आठ, ये बच गया आठ, नहीं नौ है इधर, तो नौ में से एक जाएगा तो आठ, आठ तो आठ सौ नवासी हो जाएगा, एट एट नाइन हो जाएगा। Is upon में क्या आ जाएगा, इसके भाग में आ जाएगा सात, is equal to क्या बनेगा, एन माइनस में वन बनेगा। तो थोड़ा सा मैं इसको इधर इस प्रकार से कर दूं, कोई दिक्कत नहीं है आपको। अब यहां से देखिएगा, इसमें भाग लगाएंगे सात का, तो सात एकम सात बचेगा एक, अठारह हो जाएगा, सात दूनी चौदह, चार हो गया, सातों सातों उनचास, एक सौ सत्ताईस is equal to आ गया एन माइनस में वन। अब हमें तो एन का मान लेके आना है, तो एन का मान कितना आ जाएगा एक सौ सत्ताईस और माइनस का इधर जाके प्लस का एक हो जाएगा, तो कितने हो जाएंगे एक सौ अट्ठाईस। कितनी संख्याएं हो जाएगी एक सौ अट्ठाईस संख्याएं हो जाएगी। कहां से लेके कहां तक, दोबारा क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन आपके पास में ये था कि तीन अंकों की कितनी संख्याएं हैं वो सात से विभाजित होगी, तो एक सौ अट्ठाईस संख्याएं वो सात से क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी। टोटल नंबर आपके पास में ये आपके पास में क्या आ गया, राइट आंसर आ गया, ये आपके पास में राइट आंसर आ जाता है। समझ में आया सभी के? चलिएगा नेक्स्ट पे चलते हैं। कमेंट करते रहिएगा। सभी को गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास में आ जाता है अठारह नंबर क्वेश्चन, जो कि आपको स्क्रीन पे दिखाई देने लग गया होगा।
इसमें क्या दिया गया हमें कि बिंदुओं P और Q को जोड़ने वाले रेखाखंड को सम त्रिभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक, सम माने समान, त्रि माने तीन भागों में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक हमें लेके आने हैं। तो सबसे पहले अपन क्या एक ऐसे रेखा खींचेंगे, उसमें बिंदु दर्शाएंगे। तो ये हमारे पास में बिंदु P है और ये हमारे पास में बिंदु Q है। यहाँ पे कोई बिंदु आएगा R और यहाँ पे कोई बिंदु बैठेगा S, ये दो बिंदु बैठेंगे यहाँ पे। बिंदु P के निर्देशांक पता है माइनस के तीन है, चार है, और इधर आपके पास में हाँ कोई दिक्कत है क्या, चलिएगा। और बिंदु Q के निर्देशांक कितने हैं, चार कोमा पांच है, चार कोमा पांच है। बिंदु R के निर्देशांक अपन मान लेते हैं, जैसे हमने मान लिया इसके निर्देशांक हैं एक्स वन और ये है वाई वन, और बिंदु S के निर्देशांक हमने मान लिए हैं x two comma y two मान लिए हैं। अब देखो बिंदु R के निर्देशांक ज्ञात कर रहे हैं तो M ये पार्ट इक्वल है, यहाँ पे ये दूरी है ना बीच की, तीनों दूरियां इक्वल है, तो पी आर के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी आपके पास में m1 हो जाएगी। इक्वल इक्वल है, एक एक मान लेते हैं, जैसे P से R के बीच की दूरी एक है, R से S के बीच की दूरी एक है, S से Q के बीच की दूरी एक है, तो ये m1 का मान होगा और m1 का मान कितना हो जाएगा एक, और आपके पास में R से SQ के बीच की दूरी, R से Q के बीच की दूरी है, यानी ये टोटल बिंदु Q तक की दूरी है, ये आपके पास में रहेगी m2, और m2 का मान कितना है आपके पास में दो है, यानी RS और SQ यानी एक और एक कितनी होगी, दो होगी। मैं दो डायग्राम बनाऊंगा यहाँ पे ताकि आप ज्यादा कंफ्यूज नहीं रहें इसमें। पहले मैं बिंदु R के निर्देशांक ज्ञात कर रहा हूं, पहले मैं बिंदु R के निर्देशांक ज्ञात कर रहा हूं, फिर इसके बाद में बिंदु S के निर्देशांक ज्ञात करूंगा। तो आपके पास में ये बिंदु R रहेगा, यहाँ पे बिंदु S रहेगा। अपन S के निर्देशांक ज्ञात करेंगे तो ये दूरी कितनी हो जाएगी आपके पास में m1, और m1 का मान अब की बार हो जाएगा टू, और यहां से जो m2 है उसका मान कितना हो जाएगा आपके पास में एक हो जाएगा। m2 का मान कितना हो जाएगा एक, और m1 का मान कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। और बिंदु P के निर्देशांक आपके पास में है माइनस के तीन चार है, और यहां से कितना है चार कोमा पांच है। अब अपन क्या करेंगे, दूरी आ, अब विभाजन सूत्र की सहायता से लिखेंगे बिंदु R के लिए, बिंदु R के निर्देशांक, बिंदु R के निर्देशांक ज्ञात करना है हमें। x1 का मान ज्ञात करना है। x1 का मान ज्ञात करेंगे तो फॉर्मूला रहेगा m1। वैसे आ, ये वैल्यू है ना, ये m1 का मल्टीप्लाई x2 के साथ में जाएगा। यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ने यहाँ पे x1 y1 और x2 y2 मान लिया है, आप इसकी जगह चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन आपका जो एक्चुअल में x1 और y1 है ना, ये तो आपके पास में बिंदु P और Q के निर्देशांक ही हैं। तो यहां से आपके पास में रहेगा x2 plus में m2, ये x1 का मान कितना है, यहाँ पे x1 रहेगा और इसके डिवाइड में क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा आपके पास में m1 plus में m2, m1 plus में m2 आ जाएगा। इसका वैल्यू आपको रखना है यहाँ से, m1 का मान एक है, x2 का मान बिंदु Q की तरफ जाएंगे तो चार हो जाएगा, प्लस में m2 का मान कितना है दो है और x1 का मान कितना है माइनस के तीन है। भाग में क्या लग जाएगा एक प्लस में दो, तो ये आपके पास में हो जाएगा x1 का वैल्यू हो जाएगा चार एकम चार माइनस में दो तिया छः बटे दो एक हो जाएगा तीन, तो ये आपके पास में होगा माइनस के दो बटा तीन, माइनस के दो बटा तीन। इसी प्रकार से आपको निकालना है y1, y1 का मान, तो यही फॉर्मूला बन जाएगा, x1 की जगह y1 और x2 की जगह y2 आ जाएगा। तो m1 y2 plus में m2 y1 upon में क्या होगा m1 plus में m2। m1 का मान कितना है एक, y2 का मान कितना है पांच, प्लस में m2 का मान कितना है दो और y1 का मान कितना है चार है। अपॉन में क्या होगा m1 का मान एक, m2 का मान हो जाएगा दो, तो इसका जो मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हो जाएगा पांच प्लस में चार दूनी आठ बटे तीन, पांच और आठ कितना हो जाएगा तेरह बटे तीन हो जाएगा। तो लिखेंगे अतः, अतः बिंदु आर के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, अतः बिंदु आर क्या हो जाएगा आपके पास में, x1 का मान आपके पास में आया माइनस के दो बटा तीन और y1 का मान आ गया आपके पास में तेरह बटे तीन आ गया होंगे। अतः बिंदु आर वन ये होगा माइनस के दो बटा तीन, चेक भी कर लेते हैं साथ में, माइनस के दो बटा तीन आ गया और तेरह बटे तीन आ गया, सही है। अब अपन क्या करेंगे, बिंदु S के निर्देशांक ज्ञात करेंगे। S के निर्देशांक क्या है x2 और यहां पे है y2, ये m1 का मान चेंज हो जाएगा और m2 का मान भी चेंज हो जाएगा। P से S के बीच की दूरी, P से S के बीच की दूरी दो हो जाएगी, R तक एक, R से S के बीच की दूरी एक हो जाएगी, एक एक दो हो जाएगी, समत्रिभाजित समान तीन भागों में विभाजित कर रहे हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर खिसका देता हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो, यहां पे लिख रहा हूं, ठीक है। बिंदु S के निर्देशांक, बिंदु एस के लिए यहां पे बन जाएगा आपके पास, जैसे मैं अगर निकालूं x2 का मान हो जाएगा, x2 का मान फॉर्मूला वही रहेगा, बार बार मैं फॉर्मूला यूज नहीं कर रहा हूं, m1 x यही रहेगा फॉर्मूला, m1 है x2 है, तो यहां पे m1 का मान अब की बार दो है, m1 का मान आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो इस प्रकार से देख सकते हैं, ये दिखाई दे रहा है, m1 का मान अब की बार दो है तो दो यहां पे, अरे चल जा, दो गुणा x2 का मान कितना है चार है, प्लस में m2 का मान कितना है एक, m2 का मान कितना है एक, और गुणा में क्या करना है x2 का मान है माइनस के तीन, x1 का मान कितना है माइनस के तीन, और ये हो जाएगा आपके पास में दो प्लस में एक, तो ये कैलकुलेशन आ जाएगी माइनस चार दूनी आठ माइनस के तीन बटा तीन, आठ माइनस में तीन, पाँच बटा तीन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, पाँच बटा तीन आ जाएगी। और आपको निकालना है y2 का मान, फॉर्मूला तो वही रहेगा जो आपने ऊपर रखा है, एम एम टू का एम वन का मान कितना है दो गुणा में वाई वन का मान कित वाई टू का मान कितना है पाँच प्लस में यहां से एम टू का मान एक है और वाई वन का मान चार है, तो एक गुणा चार डिवाइड बाई कितना हो जाएगा दो प्लस में एक, पाँच दूनी दस प्लस में चार एकम चार बटे तीन, तो ये हो जाएगा आपके पास में चौदह बटे तीन। कितना हो जाएगा चौदह बटे तीन हो जाएगा। तो लिखोगे आप ऊपर की तरफ लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है। अतः बिंदु बिंदु S क्या बनेगा आपके पास में, ये बन जाएगा पांच बटे तीन कोमा चौदह बटे तीन होगा। बिंदु S क्या होगा, ये बनेगा। सभी को समझ में आया? नेक्स्ट पे चलूं, थोड़ा सा ऊपर की तरफ भी दिखा दूं आपको। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई विद्यार्थी, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो पहले इसका लीजिएगा, इसके बाद में थोड़ा सा मैं ऊपर की तरफ कर दूंगा इसको। अब आप इसका कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। ये हमारे दोनों क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद में आ जाता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, निम्न बंटन का कल्पित माध्य मानकर समांतर माध्य यानी एक्स बार हमें ज्ञात करना है। क्या निकालना है हमें, एक्स बार का मान निकालना है। तो वर्ग अंतराल आपको दे रखा है, एकदम सही है, बारंबारता एफ आई का मान दे रखा है। अब आपको एक्स आई का मान निकालना है। एक्स आई का मान अपन कैसे निकालेंगे, जैसे इसकी निम्न सीमा प्लस में अधिकतम सीमा को जोड़ के दो का भाग देते हैं, पच्चीस और दस कितना हो जाएगा पैंतीस, पैंतीस बटा दो यानी ये हमारे पास में हो जाएगा सत्रह पॉइंट पाँच। तो ये एक्स आई का मान होगा, वही बीच का मान होता है सत्रह पॉइंट पाँच। फिर ये हो जाएगा हमारे पास में सत्ताईस, क्या सत्ताईस नहीं, चालीस और पच्चीस को ऐड कर देंगे, चालीस और पच्चीस को ऐड कर देंगे। बीच का अंतर कितने का चल रहा है, इसका पंद्रह का चल रहा है, तो इसमें पंद्रह हमें ऐड करना पड़ेगा ना, इसमें पंद्रह ऐड करेंगे तो ये बत्तीस की तरफ चला जाएगा। एक बार जोड़ के देख लेते हैं, देखो कितना होगा। पच्चीस प्लस में चालीस बटा दो करना है तो ये आपके पास में पाँच, चार और दो कितने हो जाएंगे, छः बटा दो, तो ये आपके पास में तीन, दो पॉइंट पाँच यानी बत्तीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। ये आपके पास में बत्तीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा आपके पास में सैंतालीस पॉइंट पाँच, सैंतालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। फिर इसमें सात को जोड़ेंगे तो ये आपके पास में सैंतालीस है, पिचपन से जा रहा है ना, तो पिचपन और सत्तर के बीच में हमें देखना है, तो ये हमारे पास में शायद बासठ पॉइंट पाँच हो जाएगा। सैंतालीस पॉइंट के बाद में बासठ पॉइंट पाँच हो जाएगा। ऐड करेंगे तो पिचपन और सत्तर को जोड़ के दो का भाग देते हैं, फिर सत्तर के बीच में आ जाता है, सत्तर और पिचासी के बीच में सत्तर प्लस पिचासी को जोड़ के अपन दो का भाग देंगे तो ये आपके पास में सेवेंटी सेवन पॉइंट पाँच आ जाएगा, सेवेंटी सेवन पॉइंट पाँच आ जाएगा। और फिर पिचासी प्लस में सौ को जोड़ेंगे और फिर अपन दो का भाग लगाएंगे तो ये आपके पास में बानवे पॉइंट बानवे पॉइंट पाँच आ जाएगा। ये आ गया आपके एक्स आई का मान। अब आपको इसने दे रखा है कि कल्पित माध्य मान कर, यानी कल्पित मेथड से आपको करना है इसको, ठीक है। मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा रफली काम आपको पीछे पेज पे जाके करना है। आज थोड़ी क्लियरिटी भी साफ दिखाई दे रही होगी। कई बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर थोड़े मोटे मोटे लिखवाइएगा, तो आज हमने थोड़ा सा चेंज किया है ताकि आप विद्यार्थियों को कुछ फायदा हो सके। अब D I is equal to X I minus में ए करना है। माना माना आपने ए मान लिया कल्पित मान, और कल्पित मान हमेशा बीच वाला मान मानते हैं, लेकिन इसमें तो सम संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः है, तो आप ज़्यादा ऊपर नीचे कोई ज़रूरत नहीं है। अगर सम संख्या आ जाती है तो एक ऊपर वाली ले सकते हैं, या बासठ पॉइंट पाँच ले लें या सैंतालीस पॉइंट पाँच ले लें। तो आपने यहाँ पे क्या मान लिया, सैंतालीस पॉइंट पाँच मान लिया। अब अपन क्या करते हैं, एक्स आई में से घटाते हैं, तो इसमें से एक्स आई का मान सत्रह पॉइंट पाँच है और सैंतालीस पॉइंट पाँच है, इसमें से घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा, और ये आपके पास में फिर जीरो आ जाएगा, और यहां से आ जाएगा आपके पास में एक घटाएंगे तो तीस, तो ये माइनस का कितना आ जाएगा, माइनस के तीस आएगा, फिर माइनस के कितने आएंगे, माइनस के पंद्रह आएंगे, फिर आपके पास में जीरो आ जाएगा, यहां से कितना आएगा प्लस का पंद्रह, तीस, और ये कितना आ जाएगा पैंतालीस आ जाएगा। तो माइनस के तीस, पंद्रह, इस प्रकार से चलेगा। अब हमें क्या करना है, एफ आई डी आई करना है, तो माइनस के तीस दूनी साठ, माइनस के पंद्रह तीन पैंतालीस, जीरो का मल्टीप्लाई सात के साथ में जीरो रहेगा, पंद्रह का मल्टीप्लाई पाँच के साथ में सेवेंटी फाइव पचहत्तर रहेगा, तीस का मल्टीप्लाई छः के साथ में एक सौ अस्सी रहेगा, पैंतालीस का मल्टीप्लाई सात के साथ में सात पाँच पैंतीस, और सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस, तीन सौ पंद्रह हो जाएगा। तो पिचहत्तर एक सौ अस्सी और तीन सौ पंद्रह हो जाएगा। अब प्लस वाले को जोड़ लेंगे माइनस वाले को, माइनस वाला तो हो जाएगा पाँच, एक सौ पाँच हो जाएगा, और प्लस वाले हो जाएंगे हमारे पास में पाँच और पाँच दस, जीरो हो जाएगा, सात और आठ पंद्रह, एक सोलह एक सत्रह, नहीं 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 क्या कर दिया, आठ आठ सोलह एक सत्रह और एक अठारह, एक असल और जोड़नी है अभी साथ में, हासिल आपने जोड़ दी है। तो ये कितना बन गया, तीन और एक चार और एक पाँच, पाँच सौ अस्सी हो जाएगा। पाँच सौ अस्सी में से आपको क्या करना है, एक सौ पाँच को सब्ट्रैक्ट करना है, तो पाँच बचेगा इधर, इधर सात बचेगा और इधर आपका तीन बचेगा। तो आपके पास में आठ है क्या, तीन सौ पिचासी नहीं पाँच सौ अस्सी हो जाते हैं, इसमें से घटाएंगे नहीं, दोबारा देख लेते हैं, दोबारा जोड़ता हूं मैं प्लस वालों को, आठ और आठ सोलह एक सत्रह एक अट्ठारह सही है, जीरो तीन एक चार एक पाँच, ये आपके पास में साठ और पैंतालीस ही है, कोई दिक्कत ही नहीं। तो ये नंबर आपके पास में आने चाहिए, सही लिखा है, आठ आठ सोलह एक सत्रह एक अठारह पाँच सौ अस्सी। अब घटा देते हैं इसमें एक सौ पाँच घटाएंगे तो आपके पास में ऐसे बचना चाहिए, एक सौ पाँच आ रहा है, छः पाँच ग्यारह, इस भाई साहब ने कर रखा है चार सौ पैंसठ कर रखा है। एक बार के लिए जोड़ते हैं, यहाँ से पाँच आ जाएगा, इधर बच गया सात और इधर बच गया आ, ये पाँच है, ये चार बचेगा, चार सौ पचहत्तर आना चाहिए। लेकिन गड़बड़ कहाँ पे हो रही देख लेते हैं। पंद्रह पंजे पिचहत्तर है, सही है, एकदम सही लिखा है। छः तीन अठारह एक सौ अस्सी सही है। सात का मल्टीप्लाई पैंतालीस के साथ में करते हैं, सात पंजे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस हो जाते हैं, तीन सौ पंद्रह सही है। तो ये पाँच और पाँच दस बनते हैं, एक असल लग गई, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, सोलह एक सत्रह, ये गलत हो रहा है ना, यहाँ पे पाँच सौ अस्सी नहीं हो रहा, पाँच सौ सत्तर हो जाएगा, फिर सही है, पैंसठ आ जाएगा, यहाँ से पिचहत्तर की जगह पैंसठ आ जाएगा, सही है। आठ, हाँ ये एक असल पहले जोड़ दी थी हमने, पहले से ही किया था। तो ये आपके पास में माइनस प्लस का चार सौ पैंसठ बचेगा। तो sigma F I X I एक बार दिमाग से निकल जाता है तो इसमें फिर दिमाग सेट करना मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए थोड़ी सी जल्दबाजी काम के लिए नहीं है इसमें। अब देखो इसमें बारंबारता कितनी है, बारंबारता का सिग्मा एफ आई हमें करना है। सिग्मा एफ आई का मान कितना आ जाएगा आपके पास में, जोड़ दो इसको, दो और तीन पाँच, पाँच और सात आपके पास में हो जाएंगे बारह, बारह और पाँच हो जाएंगे सत्रह, सत्रह और छः कितने हो जाएंगे तेईस, तेईस और सात कितने हो जाएंगे तीस हो जाएंगे। कल्पित माध्य की सहायता से एच का मान कितना आ रहा है आपके पास में, पच्चीस और दस के बीच का अंतर देख लें, पंद्रह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। अब फॉर्मूला होता है X bar is equal to कल्पित माध्य से ए प्लस में सिग्मा एफ आई और ये हो जाएगा डी आई अपॉन में सिग्मा एफ आई एच आगे करने की आवश्यकता नहीं है, पग विचलन से नहीं कर रहे हैं अपन। ए का मान कितना है, सैंतालीस पॉइंट पाँच है, बीच में प्लस का चार सौ पैंसठ अपॉन में ये तीस है। तो चार सौ पैंसठ में अगर भाग लगाएंगे, चार सौ पैंसठ में एक जीरो का तो पॉइंट लग जाएगा, लेकिन फिर तीन का भाग देना पड़ेगा, तीन एक कम तीन बचेगा कितना, एक सोलह, तीन पाँच पंद्रह बन गया हमारे पास में एक, तीन पाँच पंद्रह पॉइंट लग जाएगा और तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह पॉइंट पाँच हो जाएगा। तो ये आपके पास में कितना होगा, X bar, X bar is equal to सैंतालीस पॉइंट पाँच प्लस में पंद्रह पॉइंट पाँच इसमें जोड़ देंगे, X bar is equal to zero, पाँच और सात बारह और एक तेरह, चार एक पाँच एक छः, तिरसठ पॉइंट जीरो आ जाएगा, लगभग इतना ही आएगा। हाँ तिरसठ पॉइंट जीरो, या मैं लिखूं X bar is equal to तिरसठ, X bar is equal to तिरसठ हो जाएगा आपका, क्या आ जाएगा, समांतर माध्य आ जाएगा। अब अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट आपका प्रारंभ हो जाता है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, और इसको आपको ये भाग है वो पीछे करके देखना है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, ये आ गया आपके पास में। अच्छा क्वेश्चन है, दी गई आकृति में एक वृत्त है, दी गई आकृति में ओ एक वृत्त का केंद्र है जिसके बाह्य बिंदु सी से वृत्त पे दो स्पर्श रेखाएं सी ए सी बी खींची गई है, तो सिद्ध कीजिए। आपको ये सिद्ध करना है कि ये दोनों कोण कौन सा संपूरक है, संपूरक का मीन्स क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री है। तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है, दिया है ओ वृत्त का केंद्र है, ओ वृत्त का केंद्र है, ए सी व बी सी स्पर्श रेखा है, क्या है, स्पर्श रेखा है। सिद्ध क्या करना है आपको, सिद्ध करना है कि angle A O B plus में angle A C B is equal to एक सौ अस्सी डिग्री, संपूरक होता है एक सौ अस्सी डिग्री। तो कैसे सिद्ध करेंगे देखो, अब रचना करने की आपको आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट क्या लिखेंगे, उपपत्ति, ये हो जाएगा यहां ए सी परपेंडिकुलर है ओ ए पे, क्योंकि लिखेंगे स्पर्श रेखा व त्रिज्या आपस में, आपस में लंबवत होती है, आपस में क्या है, लंबवत होती है, इसलिए इसलिए क्या हो जाएगा, यहां से आपके पास में एंगल, अगर आपको डायग्राम दिखाना चाहूं मैं थोड़ा सा नीचे करके, अब ये देख लो डायग्राम आपके सामने आ गया है। एंगल कौन कौन सा है, सी ए ओ इक्वल क्या हो जाएगा 90 डिग्री, इक्वेशन नंबर एक। वह इसी प्रकार से, इसी प्रकार से कौन सा एंगल हो जाएगा, एंगल सी बी ओ, कौन सा angle C B O equal भी 90 डिग्री होगा, इक्वेशन नंबर सेकंड, यानी ये कोण और आपके पास ये कोण आपस में 90 डिग्री होंगे, लंबवत होती है। इसका भी रीजन बताना चाहें तो आप बता सकते हैं क्या, बीसी परपेंडिकुलर है ओबी पे, बीसी परपेंडिकुलर है ओबी पे। तो अब लिखेंगे, अब चतुर्भुज, चतुर्भुज कौन सा, ओ ए बी सी में एंगल ओ प्लस में एंगल ए प्लस में एंगल सी प्लस में angle B is equal to क्या होता है, 360 डिग्री होता है। चतुर्भुज के चारों कोणों का मान कितना होता है, चतुर्भुज के चारों कोणों का मान 360 डिग्री होता है। तो यहां पे अपन लिखेंगे, आपके पास प्राप्त है एंगल ओ का मान तो अपन लिख सकते हैं angle A O B plus में एंगल जो सी है उसको अपन लिख सकते हैं angle A C B is equal to 360 degree है। और एंगल ए और एंगल बी का मान आपने लिखा है अभी 90 90 है, दूसरी साइड जाके माइनस का 90 और 90 180 डिग्री बन जाएगा, 360 में से घटाएंगे तो 180 डिग्री बचेगा। तो लास्ट और फाइनल रिजल्ट आ जाता है angle A O B plus में angle A C B is equal to 180 degree, 180 degree. यहां पे यही आपको क्या करना था, प्रूव करना था। ये दो बार एंगल लग गया है, angle A O B angle A C B is equal to 180 degree H P. समझ में आया? अब ये क्वेश्चन था आपके पास में, दोबारा देख सकते हैं एक बार के लिए। ये क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं। ये 90 90 डिग्री के होते हैं, ये आपस में आपको क्या करने थे, संपूरक करने थे, तो हमने बस ये छोटा सा एक्सप्लेन कर दिया है। इसका आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। समझ में आया सभी के? ये क्लास कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर सभी करेंगे। चलेगा, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।